हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल एसटेक में। और आज हम जानेंगे HMI के बारे में। आज हम देखेंगे कि ये HMI है क्या, ये कैसे काम करता है और इसका उपयोग कहाँ होता है। अगर आप इस चैनल पर नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना कि जिससे कि मेरे आने वाले वीडियोज़ के अपडेट्स आपको मिलते रहे। So let's start our topic HMI. HMI यानी human machine interface, मतलब एक ऐसा डिवाइस जिसकी वजह से ह्यूमंस यानी मानव और मशीन्स एक दूसरे से इंटरेक्ट कर पाते हैं। किसी भी छोटी या बड़ी इंडस्ट्रीज़ में या कोई भी मशीन्स में प्रोसेस को ऑपरेट या मॉनिटर करने के लिए HMI use किया जाता है। HMI को समझने का सिंपल एग्जांपल है एटीएम मशीन, जिसमें आप स्क्रीन और पुश बटन के द्वारा उससे पैसे निकाल भी सकते हो या उसमें डिपॉजिट भी कर सकते हो। जिस तरह कुछ ATMs fully touch screen operated रहते हैं और कुछ एटीएम्स कीबोर्ड के द्वारा ऑपरेट होते हैं, उसी तरह HMI दोनों वर्जन्स में यानी फुल टच स्क्रीन या कीपैड इन दोनों में अवेलेबल है। अगर हमें किसी भी ऑटोमेशन प्रोसेस या प्रोजेक्ट्स को ऑपरेट या मॉनिटर करना है तो HMI बहुत फ़ायदेमंद है। जो भी मेंटेनेंस ऑपरेटर या इंजीनियर है वो HMI के द्वारा पूरी इंडस्ट्रियल प्रोसेस को ऑपरेट या मॉनिटर कर सकता है। HMI एक कंप्यूटर स्क्रीन जैसा ही है जिसका उपयोग इंडस्ट्रियल प्रोसेस के साथ-साथ consumer equipments like smartphones, video games, smart home systems इनमें होता है। HMI में हम इंडस्ट्रियल प्रोसेस का बहुत सारा डेटा देख सकते हैं, for example temperature, pressure, humidity और बहुत कुछ, depends on customer application. Maintenance engineer बहुत सारे एरर्स को HMI द्वारा देख सकता है, जो इंजीनियर्स को ट्रबल शूटिंग के वक्त मदद करता है और वक्त भी बचाता है। HMI की मेमोरी के साइज़ के अनुसार हम बहुत सारे मशीन्स या प्रोसेस का डेटा एक ही HMI स्क्रीन पर देख सकते हैं। अब देखते हैं कि HMI को मशीन से कैसे कनेक्ट करते हैं। HMI में सॉफ्टवेयर होता है और इस सॉफ्टवेयर को इंजीनियर्स द्वारा प्रोग्राम किया जाता है यूज़र्स के एप्लीकेशन और रिक्वायरमेंट के हिसाब से। सभी HMI मैन्युफैक्चरर्स का जो प्रोग्रामिंग सॉफ्टवेयर है वो अलग-अलग रहता है।
सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स यूज़र्स के एप्लीकेशन और रिक्वायरमेंट्स के हिसाब से HMI स्क्रीन को डिज़ाइन करते हैं, जो ऑपरेटर को right time right data available करके देंगे। एग्जाम्पल के लिए हमारे HMI स्क्रीन पर एक लिक्विड टैंक है और इस लिक्विड की लेवल को पंप के सहारे कम किया जाता है और पंप को ऑन और ऑफ करने के लिए हमने यहाँ पे एक स्टार्ट और स्टॉप पुश बटन भी स्क्रीन पर दिए हुए हैं। जैसे ही HMI स्क्रीन के ऊपर दिए हुए स्टार्ट बटन को हम प्रेस करेंगे, आपका पंप ऑन हो जाएगा और जैसे ही हम HMI की स्क्रीन के ऊपर ही दिए हुए स्टॉप बटन को प्रेस करेंगे, आपका पंप ऑफ हो जाएगा। लेकिन रुकिए, ये इतना आसान नहीं है। इसके लिए जो भी HMI software programmer रहेगा उसको आपके HMI स्क्रीन पर दिए हुए tank level, push buttons, pump सभी को प्रोग्राम करना पड़ेगा और PLC के जो इनपुट आउटपुट लॉजिक है उसके साथ एड्रेसिंग या मैपिंग करना पड़ेगा। HMI और PLC की प्रोग्रामिंग, एड्रेसिंग और PLC HMI एक दूसरे के साथ कम्युनिकेशन होने के बाद ही HMI के द्वारा आप किसी भी मशीन या लोड को ऑपरेट या मॉनिटर कर सकते हो। अगर हमें HMI को PLC के साथ कनेक्ट करना है तो हमें प्रोटोकॉल्स का यूज़ करना पड़ेगा। प्रोटोकॉल्स इन द सेंस एक कम्युनिकेशन लैंग्वेज है जो PLC और HMI को समझती है। अलग अलग कंपनियों के अलग अलग प्रोटोकॉल्स है। Protocols like Modbus, Ethernet, Profibus and many more. In simple language अगर बताऊं तो HMI का मतलब है किसी भी मानव को किसी भी कॉम्प्लेक्स ऑटोमेशन प्रोसेस या मशीन से इंटरैक्ट यानी बातचीत करने में मदद करना। आशा करता हूँ कि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया रहेगा, तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिए।